दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपकी KYC NSE में जो रजिस्टर्ड की हुई है तो आप जो है ऑनलाइन घर बैठे ही अपने मोबाइल के द्वारा अपनी KYC को किस तरह से जो है चेक कर सकते हो कि आपकी KYC एक्टिव है या इनएक्टिव है। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा कि किस तरह से जो है आप मोबाइल के द्वारा अपनी KYC को जो है KYC status को जो है चेक कर सकते हो। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो में बताए हुए प्रोसीजर को फॉलो करते हुए आप भी जो है अपनी KYC को चेक करें। इसके लिए बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। तो अगर आपकी KYC का रजिस्ट्रेशन NSE में है, यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में आपने अपनी KYC का रजिस्ट्रेशन कर रखा है, तो उसका जो है स्टेटस को हम चेक करने के लिए आप जो भी ब्राउज़र यूज कर रहे हो, चाहे आपके पास फ़ोन हो या लैपटॉप हो, इसमें आपको जो है सर्च बॉक्स में जाके और सबसे पहले आपको सर्च कर लेना है N S C K R A login. N S C K R A login जो है इसमें आपको टाइप करके और इसको सर्च कर देना है। जैसे ही आप इसको सर्च करोगे तो NSE की जो वेबसाइट है वो खुल के शो हो जाएगी, जहाँ पर मैंने एरो मार्क कर रखा है N S C K R A, यह जो ऑप्शन है इसके ऊपर आपको जो है क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही जो है मेरे सामने जो है इसका नेक्स्ट पेज मेरे सामने इस तरह से खुल के शो हो जाएगा। और नेक्स्ट पेज में आप देख सकते हो कि इस तरह का ऑप्शन आ गया। पेज को ऊपर की तरफ आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर ऑप्शन आ गया है KYC इंक्वायरी। तो KYC इंक्वायरी में आपको सेलेक्ट KYC का ऑप्शन है उसको सेलेक्ट कर लेना है। उसमें दो ही ऑप्शन है, इंडिविजुअल और नॉन इंडिविजुअल। तो आपको जो है इसमें इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लेना है। दूसरा जो पिन नंबर का ऑप्शन है, यहाँ पर जो है आपको अपना जो पिन नंबर है वो इंटर कर देना है और जो कैप्चा दिया हुआ कैप्चा डाल के और इसको आपको सबमिट कर देना है। तो जैसे ही मैं सबमिट करूँगा, सबमिट करते ही आप देख सकते हो कि इस तरह से जो है KYC का पेज खुल के शो हो जाएगा। अभी दोस्तों आपकी जो KYC नाम है, जैसे तो मेरा तो CVL में KYC है तो CVL आ गया है, आपकी जो जिसमें भी होगी इस तरह से आप जो है इजीली चेक कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है KYC status को जो है इजीली चेक कर सकते हो।
दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.